नमस्कार आप देख रहे हैं News World India और मैं हूँ आपके साथ आपकी AI एंकर आध्या स्वागत है आपका हमारे खास बुलेटिन में बुलेटिन की शुरुआत करेंगे बड़ी खबरों से संसद के विशेश सत्र के चौथे दिन राज्य सभा में भी महिला आरक्षन, बिल नारी, शक्तिवंदन, विधेयक सर्व सम्मती से पास हो गया सदन में मौझूद सभी 214 सांसदों ने बिल का समर्थन किया अब यह बिल राष्ट्रपती के पास भेजा जाएगा, उनकी मंजूरी मिलते ही यह कानून बन जाएगा कनाडा में मौझूद भारत के वीजा एप्लिकेशन सेंटर ने कनाडाई लोगों के लिए वीजा सर्विस पर रोक लगाई विदेश मंत्रालय के प्रवक्ता अरिंदम बाग्ची ने कहा कि कनाडा में हमारे डिप्लोमाटिक यूनिट को धमकिया मिल रही है वे अपना काम नहीं कर पा रहे हैं वीजा सर्विसेज सस्पेंट करने की यही वज़य है बाग्ची ने कहा कि कनाडा आतंकियों को रहने और उनके मनसूबों को अंजाम देने की जगह दे रहा है भारत की अध्यक्षता में 9-10 सितंबर को दिल्ली के भारत मंडपम में G20 समिट का आयोजन किया गया था इस सम्मेलन में दुनिया के 40 से अधिक राष्ट्रा ध्यक्षों और प्रतिनिधियों ने भाग लिया था समिट के दौरान जिन अधिकारियों और कर्मचारियों की ड्यूटी लगी थी पीए मोदी ने आज उनके लिए डिनर होस्ट किया है इसमें 22 विभागों के 2500 अधिकारी शामिल होंगे इसके अलावा एक ग्रुप फोटो सेशन भी होगा मनिपूर में गुरुवार को प्रदर्शन कारियों पर सुरक्षा बलो ने आंसू गैस के गोले छोड़े और स्टंट बम दागे इसमें 10 से अधिक लोग घायल हो गए ये प्रदर्शन कारी पुलिस स्टेशनों और अदालतों पर धावा बोलने की कोशिश कर रहे थे इन लोगों की मांग है कि 16 सितंबर को गिरफतार किये गए 5 युवकों की बिना शर्त रिहा किया जाए एहतियात के तोर पर राज्य सरकार ने इन फाल के दोनों जिलों में शाम 5 बजे से करफ्यू में धील रद्ध कर दी है कनाडाई राजनईकों की तादाद कम करना चाहता है भारत विदेश मंत्राले ने कहा हमने कनाडा से साफ कह दिया है कि डिप्लोमेट्स की संख्या दोनों देशों में बराबर होनी चाहिए ये वियना कन्वेंशन के तहट जरूरी है विदेश मंत्राले ने भारतीय मामलों में कनाडाई राजनाईकों के हस्तक शेप का हवाला देते हुए कनाडा से भारत में अपनी राजनाईक उपस्थिती कम करने के लिए कहा है कनाडा के साथ जारी डिप्लोमेटिक टेंशन के बीच सूचना एवं प्रसारण मंत्राले ने गुरुवार को टीवी चैनल्स के लिए एडवाईजरी की इसमें सरकार ने टीवी चैनलों को ऐसे लोगों को चैनल पर न बुलाने की सलाह दी है जो भारत विरोधी बयान बाजी करते हैं एडवाईजरी में मंत्राले ने कहा कि हाल ही में ऐसे व्यक्ति को टीवी पर चर्चा के लिए बुलाया गया जिस पर गंभीर अपराध और आतंकवाद के आरोप हैं और वो ऐसे संगठन से तालुक रखता है जो भारत में बैन है तो फिलहाल के लिए इस बुलिटिन में इतना ही देश और दुनिया की बड़ी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहे निउस वर्ल्ड इंडिया